हलो माई डियर फ्रेंड्स आप सभी का हमारी चैनल करेंटिक्षी पस्वागत हैं दोस्तों पॉल्टिकनिक छातर के थर्ड समेश्टर के जो स्टूडन्ट है इलेक्टिकल इंजिनिंग के इन सभी के बहुत ज़्यादा इस पर कमेंट थे गुजारी से कि जिस परकार से आप सभी कमेंट थे आप एगर इस सब्जिक्टों पूर्ण रूप से पढ़ना चाते हैं तो प्लीज आप लोग यही मैं आप से कहूंगा कि मैं लास्ट चैप्टर तक आपको बढ़ी डीपली के साथ सारी चीज़ों को पढ़ाऊंगा तो बस आप पीडियो के साथ बने रहिएगा और थोड़ा आप सपोर्ट कीजे आप अपने कॉलेज के जो भी वाटसाप ग्रूप है जहां पर इस्टडी के फिल्ड में ठीक हैं वहां पर आप इसको भेजिए जिस से सारी चीज़े और इस्टूडन जो एलेक्टिकल के हैं वो जुड़ सकें मैं आपको deeply से चीज़ों को पढ़ाना चाहता हूँ और यह आपको मैं पहले से बता देता हूँ यह आपका जो subject है E.I.M. इसमें बहुत ज़्यादा आपको instrument जैसे emitter, wattmeter, voltmeter यही सारी चीज़े इसमें हैं लेकिन चीज़ों को बड़ा deeply से आपको सीखना हैं इसमें आपको दिया जाएंगे जैसे इस books में आपको content जो दिया गया है इसमें देखिए यहाँ पर आपको बैद्दुत माप यंत्रों का परिचे पहले आपको दिया जाएगा detail में आपको समझाया जाएगा introduction of electrical measuring instrument measurement of measurement and इसके errors होंगे instrument and the requirements क्या है ठीक है next आपका यह इ competition के view से भी है अर्था जब आपको अगर आप electrical branch लिए तो कुछ सोच करना है कि आगे के हमें J की preparation करना है इस प्रकार अगर आप सोच रहे तो यह हम पहले से बता देता हूँ यह subject आपका बहुत ज़्यादा important है इससे बहुत ज़्यादा question आगे भी आपके बनने वाले तो अ energy meter में आपका इसमें दो topic है energy meter watt meter and maximum demand indicator ओके इसी प्रकार आपका दोस्त इसमें आपका विवीद मापन उपियंतर था मापियंतर है इसमें ठीक है इसमें ए मीटर वोल्ट मीटर और भी चीज़े इसमें इंक्लूट किया गया है electronic उपियंतर जो electronic instrument है साथ में आपका इसमें न indicator इंक्लूट किया गया है साथ में दोस्त आपको यहाँ पर transducers भी है ठीक है transducers भी है जिसमें element of process instrumentation की बात की गई है ठीक है यहाँ पर आपको देखें mention किया गया है कि new article added according to change in new syllabus तो यहाँ पर आपको यह सारी चीज़े बता जा रहा है कि जो आपका new syllabus है उसके मुताबि कि इन चीज़ों को add किया गया है यहाँ पर आप देखें measurement of temperature यह add है ठीक है smart metering system यह add किया गया और syllabus की अगर हम बात करते हैं तो आपको यहाँ पर देखिए English में जो यह version में दिया गया है और उससे पहले मैं बता दू स्लेबस तो मैं यहाँ पर content को दे ही रहा हूँ साथ म यह जो आप यहाँ पर देख पर हैंगर आप इनको देखना चाते तो इसको तुरंत मैं अभी टेलिग्राम पर इसको भेज दे रहा हूँ तो टेलिग्राम पर जो student join होगे वो देख लेंगे जो नहीं join है वो simple सा आप यहाँ पर description में link मिल जागा टेलिग्राम को इसको join कर मैं आपसे बार-बार यही कहता हूँ कोई वीडियो अपलोड होगी तो तुरंत आपको टेलिग्राम पर मिलेगी कोई भी notification नहीं मिलता तो तुरंत आपको वीडियो वहाँ पर मिल जाएगी ठीक है तो इसलिए मैं बार-बार कहता हूँ कि टेलिग्राम आप जोइन कर टेलिग्राम इंस्टाल कर लीजिए और सिंपल सा टेलिग्राम पर सर्च कर लीजेगा करेंट इस्टडी आप सर्च कर लीजे जिस प्रकार से चैनल का आपका नेम है ठीक है करेंट इस्टडी आपको सर्च करना जैसा कि आपका चैनल का नेम है वैसे ही आपको इसको सर्च क वीडियो से आपको जो वीडियो EIM की प्रोवाइट की जाएगी तो बस आपको फुल सपोर्ट ये करना है कि आप तो यहाँ पर देख रहे हैं गर आप पढ़ रहे हैं भाई कमेंट आपकी आ रहा हैं तो इसका मतलब आप पढ़ना चाह रहे हैं या पिर अपने फ्रेंट सर्कल में चीजों को सेयर करें जिससे वो भी जुड़ सकें और मैं आपको और भी मोटिवेट होकर चीजों को पढ़ा सकूँ अभी तक मैं यहाँ पर जो चैप्टर चल रहा है उसमें मैंने बता दिया कि आपको information या फिर video content जो आपका education related है सारी चीज़े मिल रही है तो जुड़ी है जिससे आगे भी मैं आपको प्रवाइड कर पाऊँ ठीक है और दोस्तों को भी जोडने की कोसिस के रिए जिससे मैं आपको ज्यादस ज्यादा content यहाँ पर प्रवाइड करूँ को subscribe जरूर करें धन्यवाद